कि हालो फेंज बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में फ्रेंज इस वीडियो क्लास में हम डिसक्स करेंगे एससी सीजेल 2017 टियर वन का सैट 21 और यह पेपर हुआ था नो आठ 2017 को आफ्टनुल शिफ्ट में तो यह सारे रियल कोश्टिन्स हम डिसक्स करेंगे और आगे बढ़ने से पहले यहां मैं आपको बताना चाहूँगा अपने ब्लॉक्स और आर्टिकल्स के बारे में यहदि आप मेरे ब्लॉक्स और आर्टिकल्स पढ़ना चाहते हैं English एक्सेन से रिलेटेट और exam-oriented आर्टिकल्स यह आप पढ़ना चाहते हैं तो इस website पर आप blog section में जाके इन articles को पढ़ सकते हैं, बहुत ही बहतरीन articles हैं, और बहुत सारे concepts आपके clear होंगे, पैदा जंबल के, close test के, grammar के, spotting error के, तो examiny.in is website पर जाकर, जहां पर आप ये course देखते हैं, वहां पर blog section में आपको जाना है, और इन blogs को आप पढ़ सकते हैं, तो चलिए देखते हैं, इन questions को, देखें, spotting error का ये question पूछा गया है, the CEO only discussed the new venture with his manager, तो इस sentence को यदि आप देखें ध्यान से, तो इसमें कोई grammatical error नहीं है, यदि कोई भी grammatical path इसमें गलत नहीं है, केवल इसमें placement से related एक error है, देखें, only क्या होता है, only एक adverb होता है, और जिस word से पहले इसको हम लगाते हैं, उसको ये modify करता है, उसको ये change करता है, अब यहाँ पर हम क्या बोल रहे हैं, the CEO only discussed the new venture with his manager, मतलब जो company का CEO था, उसने नए वेंचर को, नए वेंचर मीज कोई भी नई planning, नई scheme, नए प्रोग्राम, उसने वेंचर को उसने manager के साथ discuss किया, तो यहाँ पर हम क्या बोल रहे है, the CEO only discuss, इसका मतलब यह है कि उसने cable discuss क किया और कुछ नहीं किया, लेकिन यहाँ पर actually sentence बोलना क्या चाहरा है, sentence बोलना चाहरा है कि the CEO discussed only the new venture, CEO discussed only the new venture, यानि only यहाँ पर आना चाहिए आपका, ठीक है, तो इसमें only discussed के स्थान पर आप लिखेंगे discussed only, the CEO discussed only the new venture, बता ओनली जिस वर्ड से आप पहले लगाएंगे उस word को modify करेगा, लेकिन यहाँ पर only को आपको इस word से पहले लगाना चाहिए, new venture से पहले, क्योंकि यहाँ पर इसको हम stress कर रहे हैं, यदि आप यहाँ पर लगाएंगे इसको discuss से पहले तो इसका मतल़ होगा कि उसने केवल discuss किया, उसने केवल discuss किया, जिसका कोई sense नहीं निकले है, तो इसलिए, the CEO discussed only the new venture with his manager, इस तरीके से यह बनेगा, और A इसमें आपका सही answer होगा, question number second देखते है, if she was marrying Mr. Gupta, she would have been recognized as Mrs. Gupta, यह conditions related जो questions है, यह सारे SSC exam में पूछे जाते हैं, और एक या दो questions तो definitely आता ही आता है, अब यह जो question है, यह unfulfilled condition से related है, unfulfilled condition में दो पार्ट होते हैं, ठीक है, एक पार्ट होता है result पार्ट, यह result पार्ट है, और एक पार्ट होता है conditional पार्ट, जिसमें हम कोई शर्त को बताते हैं, यदि शर्त पूरी होती है, तो काम पूरा होता है, यदि शर्त पूरी नहीं हो हो पाती है इसको भुलते हैं Unfulfilled Condition इंग्रेश में तीन Condition होती है एक होती ओपन Condition एक होती इमेजनरी क्वेशन और एक होती है Unfulfilled Condition तो इन तीनों ही Condition के बारे में यह आप पढ़ना चाहते हैं detail में तो मेरा मेरा Condition से रिलेटिड एक वीडियो क्लास है उसको आप देख सकते हैं उसमें लिखा होगा conditional video class तो उसको आप देख सकते हैं तो इसमें क्या होता है इसमें आपका ये है आपका result path और ये है आपका condition path तो result path में हम would have, should have या could have लगाते हैं और इसके साथ हम third form लगाते हैं would have, could have, should have या third form और condition वाले path में हम लगाते हैं head ठीक है head के साथ third form यहाँ पर हम लगाते है और यहाँ पर हम लगाते है would have के साथ third form और यदि इसको आपको passive voice करना है तो यहाँ पर हम बुलते है head bean और यहाँ पर हम बुलते है would have bean bean और लगा देते है passive voice में ठीक है तो would have been तो यहाँ पर सही है लेकिन यहाँ पर was नहीं आएगा इस तरह के structures में was हम नहीं लगाते हैं हम लगाते है had तो इसमें a जो path है यह गलत है if she had married Mr. Gupta she would have been recognized as Mrs. Gupta यदि उसने Mr. Gupta से शादी कर ली होगी तो उसको जाना गया होता Mrs. Gupta के रूप में तो यहाँ पर a पार जो है यह गलत है आपका ठीक है तो question number two का जो answer होगा वो होगा a यहाँ से शुरू होंगे फिलप के question अंकिता is disgusted the habit of her brother इस तरह के propositional error से सम्मदित questions पूछे जाते हैं से इसी exam में disgusted के बाद देखिए तीनों ही चीज़ आ सकती है add भी आ सकता है with भी आ सकता है by भी आ सकता है with हम लगाते है normally person के लिए जैसे disgusted with myself disgusted with yourself disgusted with him इस तरीके से person के साथ हम disgusted with लगाते हैं लेकिन कोई particular object है या situation है तो इसके लिए हम add लगाते है बहुत ज़दा disappoint होना या किसी चीज़ को बहुत ज़दा dislike करना that is called disgusted जैसे हम English में बोलते है how disgusting disgusting मतलब जिस चीज़ को आप disapprove कर रहे हैं dislike कर रहे हैं उसको पसंद नहीं कर रहे हैं उसको हम बोलते हैं disgusted तो इस situation में इस particular situation में यहाँ पर add कहना सही होगा क्योंकि यहाँ पर आप बात कर रहे हैं किसी चीज़ को dislike करने की या disapprove करने की with हम normally persons के साथ लगाते हैं ठीक है और disgusted with हम उस sense में भी लगाते हैं जब आपने dislike डवलब कर लिया है अपने अंदर over the period of time बहुत लंबे समय से किसी चीज़ को आप देख रहे हैं और एक dislike आपके अंदर create हो गया है तो sense में भी हम disgusted लगाते हैं लेकिन यहाँ पर हम एक habit की बात कर रहे हैं एक situation की बात कर रहे हैं तो इसके लिए हम at यहाँ पर लगाएंगे अंकिता is disgusted at the habit of her brother due to the security reasons we were from entering into the cockpit of the plane entering के बाद विसे into नहीं आता है जब हम enter करने के sense में इसको लिखते हैं यहाँ पर आपको कौल सा word आप लगा सकते हैं due to the security reasons we were from entering into the cockpit of the plane plane मने हवाई जाज जो होता है उसका एक cockpit होता है जहाँ पर सारे पाइलेट बगरा बैठते हैं उसको हम बोलते हैं cockpit तो security reasons की वज़े से हमें cockpit में घुषने से मना कर दिया गया तो इसमें क्या word आएगा denied आएगा, rejected आएगा, stopped आएगा, warned आएगा warned का मतलब तो चेताब नहीं देना होता है हम from लगाते हैं stop के साथ, prohibit के साथ और prevent के साथ ठीक है, prevent from doing something, prohibit from doing something, stop from doing something तो यहाँ पर सही जो answer होगा, वो होगा stopped ठीक है, denied word नहीं आएगा, इसमें denied, we were denied admission इस तरीके से तो आप बोल सकते हैं ठीक है, लेकिन from के साथ, चुकि एक word combine करना है इसलिए from के साथ, यहाँ पर stop word सही रहेगा यह सुनोनिम के question है, exorbitant क्या होता है exorbitant का मतलब होता है, बहुत ज़्यादा, prices के reference में इसको हम use करते हैं, जिसे exorbitant prices, exorbitant charges तो exorbitant का सुनोनिम क्या होगा, exorbitant का सुनोनिम यहाँ पर होगा, high, क्योंकि यहाँ पर, high यहाँ पर जो option दिये है उसमें से high इसमें सही रहेगा, ठीक है rare मतलब बहुत कम, dull मतलब जो bright नहीं है, clear तो इसमें सही जो answer होगा, वो होगा आपका high, exorbitant का जयपादी, जयपादी का अर्थ होता है, peril या risk या खत्रा, जयपादी एक noun है, और jeopardize आपका verb होगी, jeopardize, ठीक है तो यहाँ पर इसका सही answer होगा, risk सिरीन का अर्थ होता है, एकदम शांत, injure का मतलब धुरगटना ग्रस्थ हो जाना, या लग जाना तो यहाँ पर सिरीन इसका सही, sorry, risk इसका सही answer होगा, जयपादी का यहाँ पर आपको अंटोनिम बताना है, चरलिष का होता है, चरलिष होता है, इल-mannered व्यक्ति, जो indecent है, इल-mannered है, इसे सही तरह से behave करना नहीं आता, उसको हम बोलते हैं चरलिष, तो चरलिष का अंटोनिम क्या होगा, चरलिष का सिरोनिम तो अनकूत होगा, अनकूत, सही एंटोनिम होगा, polite या कल्टियस, यहाँ पर आपसे एंटोनिम पूछा जा रहा है, तो एंटोनिम यहाँ पर होगा कल्टियस, चरलिष का, फ्लेग्मेटिक क्या है, फ्लेग्मेटिक का मतलब जो indifferent है, जो उदासीन है, जिसके अंदर कोई emotions नहीं है, उसको हम बोलेंगे फ्लेग्मेटिक का सुनोनिम होगा indifferent, लेकिन इसका एंटोनिम आपको पता करना है, एंटोनिम होगा इसका ardent, क्योंकि ardent का मतलब होता है, उत्साही, जो excited है, ardent, ardent reader हम बोलते हैं, ardent reader, जो reading के बारे में बहुत ज़्यादा excited है, उत्साही है, mercy less मतलब जिसके अंदर mercy नहीं है, जिसके अंदर दया नहीं है, prohibit मतलब रोकना, indifferent मतलब अधासी, ठीक है, तो फ्लेग्मेटिक का एंटोनिम होगा ardent, ardent fan भी होता है, ardent reader भी होता है, ठीक है, idiom phrases का ये section है, damp, squib, damp का मतलब क्या है, damp का मतलब होता है किसी चीज को, कोई किसी चीज को गीला करना, जो कोई भी कपड़ा, या कोई भी ऐसी चीज जिसमें, जैसे sponge होता है, जिसमें पानी को हम भीगो देते हैं, तो यदि आप damp, squib को, suppose कहीं पर आग जल रही हो, उस आग के उपर डालते हैं, तो क्या उसका result होगा, वो आग पूरे तरीके से खतम हो जाएगी, तो damp, squib का मतलब होता है, complete failure, किसी भी चीज में, complete failure, इसको हम बोलेंगे, damp, squib, ये इसका answer होगा, squander का क्या रता है, इसको इंडर करता है, waste करना, किसी चीज को time या पैसे को, waste करना, particularly पैसे को, तो damp, squib का synonym होगा, complete failure, rise like a phoenix, phoenix actually, एक चिडिया का नाम है, वो bird होती है, जो कि जिसको यद पैदा हो जाती है, अपनी राक से ये फिर से पैदा हो जाती है, phoenix, तो इसका मतलब क्या है, rise like a phoenix का होगा, to become successful again, एक बार fail हो जाने के बाद, फिर से successful हो जाना, उसको हम बोलेंगी, rise like a phoenix, ये है sentence improvement के question, और ये word related question है, इसमें एक word या एक word phrase दिया रहता है, bracket में, और आपको improve करना होता है, उसके लिए आपको exact और most appropriate choice आपको ढूड़ना होती है, ठीक है, the mobile phones have made digital cameras are little superfluous in today's world, सबसे पहले sentence का मतलब हम जानेंगे, इस sentence का मतलब क्या है, इस sentence का मतलब ये है कि mobile phone ने digital camera को superfluous कर दिया है, क्योंकि digital camera जो होता है, वो mobile phone में ही होता है, तो इसलिए digital camera की value अपकम हो गई है, तो superfluous का क्या मतलब है, superfluous का मतलब होता है, जो चीज extra है या needless है या जिसकी जरूवत नहीं है, जिससे suppose आपको एक ऐसे लिखना है, 100 words में एक ऐसे लिखना है, और आपने लिख दिया 150 या 250, extra words डाल दिया जिसकी जरूवत नहीं है, तो इसको हम बोलेंगे superfluous, इसको हम redundant भी बोलते है, redundant मतलब needless यह जो redundant word दिया है, इसका मतलब भी होता है, जो जिसकी जरूवत नहीं है, जो needless है, लेकिन superfluous और redundant यह हम writing में यूज करते हैं, इस sense में हम यूज नहीं करते हैं, extinct को हम animal के reference में यूज करते हैं, कि यह particular animal extinct हो गया है, redundant को भी हम इस sense में यूज नहीं करते हैं, यहाँ पर सह आपको मिलती हैं, तो obsolete यहाँ पर इसका superfluous के स्थान पर इसमें obsolete कहना सही होगा, ठीक है, question number 12 देखते हैं, if you will approach her sincerely, she will listen to your problem definitely, मतनब यह आप उसके पास sincerity के साथ जाते हैं, तो आपकी problem को sincerity के साथ definitely सुनेगी, यह आप जाएंगे तो वो सुनेगी, यह नहीं दो इसमें future activities की बात हो रही है, और यह rule में पहले बता चुका हूँ कि जब किसी भी sentence में दो future activities की बात होती है, तो उन दोनों में से एक sentence को हम लिखते हैं, present simple tense में, किस sentence में present simple tense का use करते हैं, ऐसा कोई भी sentence, जिसमें जो if से start हो, या unless से start हो, until से start हो, when से start हो, as long as से start हो, इन conditional words से या इन connector से जो sentence से start होगा, उसको हम लिखेंगे present simple tense में, और जो दूसरा वाला sentence है, इसको हम लिखेंगे will के साथ, can के साथ, या may के साथ, depending upon the meaning, इसको हम कैसे भी लिख सकते हैं, लेकिन जो connector वाला path होगा, जो path dependent होगा इस sentence में, इस पे, ठीक है, या आप ऐसे याद कर सकते हैं, जो if से start होगा, या unless, until से start होगा, या till से start होगा, या as long इस से start होगा, उसको हम present simple tense में लिखेंगे, तो इसका सही answer क्या होगा, इसका सही answer होगा, you approach, ठीक है, if you approach her sincerely, she will listen to your problem definitely, इस तरीके से इसका answer बनेगा, question number 13 देखते हैं, that which is away from center, ये one word substitution के question है, अब यहाँ पर option क्या दिये है, option दिये है, eccentric, eclectic, ellipsis, equine, equine actually horse से related कोई भी चीज होती है, something that is related with horse, equine उसको बोलते हैं, ellipsis किसी चीज को suppress कर देना, जैसे जो short forms होती हैं English में, उसको हम ellipsis बोलते है, eclectic, broad minded होता है, eccentric मतलब जो abnormal है, या unconventional है, उसको हम बोलते है, eccentric, तो यहा पर दिये हुए option मैंसे इसका answer, eccentric आपका होगा, और चारो option भी मैंने बता दिये हैं, तो इससे related भी कोई question आता है, तो उसको भी आप आसानी से कर देंगे, equine मतलब horse से related, ellipsis मतलब short form, eclectic मतलब broad minded, और eccentric मतलब जो abnormal है, जो abnormal है, one who values practicality, मतलब जो practical thinking में जदा believe करता है, उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम pragmatic बोलते हैं, या pragmatic approach जैसे हम बोलते हैं, तो इसका सही answer होगा, pragmatic, sorry, pragmatic, pliable, मतलब जो flexible है, जुक सकता है, या मुड़ सकता है, apotheosis मतलब model of excellence, किसी भी चीज़ का एक model, realist मतलब जो reality में विश्वास करता है, या theory में विश्वास करता है, लेकिन practicality की बात हो रही है, तो practicality के लिए यहां पर pragmatic जो word है, यह इसका सही answer होगा, pragmatic मतलब जो practical है, जो बिभारिक है, find the incorrectly spelled word, जो word, जिस word की spelling गलत है, वो आपको find out करना है, plaintiff की spelling सही है, plaintiff होता है, जो court में case दर्ज करता है, किसी के against, उसका मुझत है plaintiff, potatoes की spelling सही है, potassium की spelling सही है, pedestrian में actually, pedestrian की spelling गलत है, क्योंकि यहां पर इसमें train नहीं होता है, इसमें होता है, pedestrian, pedestrian, तो pedestrian की spelling यह गलत है, ए आंसर होगा इसमें, pedestrian, जो पैदल चलता है, जो vehicle से नहीं चलता, जो गाड़ी से नहीं चलता, और जो पैदल चलता है, walking करता है, उसका हम बोलते हैं, pedestrian, आगे आजाते हैं, find the incorrectly spelled word, fabulous सही है, gorgeous सही है, heterogeneous सही है, innocuous में double N आता है, innocuous में double N आता है, और innocuous का मतलब होता है, harmless, जिससे कोई नुकसान आपको नहीं होगा, उसको हम बोलते हैं innocuous, और इसका सुनोनिम होगा detrimental, क्योंकि detrimental का मतलब होता है, harmful, ठीक है, fabulous का मतलब, और शांदार, gorgeous का मतलब, attractive, heterogeneous मतलब, जिसमें अलग-लग elements हों, जो एक जिसे element ना हो, अलग-लग elements हों, तो innocuous में चुकी double N आता है, इसलिए innocuous यहाँ पर आपका सही answer होगा, यह हैं आपके पैरा जंबल के question, और पैरा जंबल के question, कभी-कभी, particularly CGLTA2 में काफी tough questions पूछे जाते हैं, और आपको अंदाजा नहीं लगता कि कहां से स्कों शुरू करें, कहां पर खतम करें, तो पैरा जंबल में simple आपको logic apply करना है, आपको पूरा sentence यह जरूरी नहीं है, पूरा sentence आप पढ़े, सारे word meanings आपको पता हूँ, यह जरूरी नहीं है, कि बल सिंपल logic आपको apply करना है, और मैं आपको बताता हूँ किस तरीके से, इसके कुछ basic fundamentals होते हैं, और पैरा जंबल के बारे में मैंने एक blog भी लिखाया है, examinee.in, पर उस blog को भी आप जरूर पढ़ें, उस में मैंने tricks बताई हैं पैरा जंबल को solve करने की, तो उस blog को आप जरूर जरूर पढ़ें, और उससे आपको फाइदा होगा, concepts clear होंगे, देखे, पैरा जंबल में क्या होता है, कि आपको mandatory pair होते हैं, जैसे A के साथ C जा रहा है, अब A के साथ C क्यों जा रहा है, क्योंकि हो सकता है, उसमें कुछ links हों, उसमें कुछ common reference point हों, ठीक है, तो इस तरीके से याप दो mandatory pair बना लेते हैं, तो आप पैरा जंबल को within seconds का सकत होते हैं, जैसे यहां पर आप, आप इसमें देखिए, पैरे जंबल लॉन्मली स्टाट होता है, नावन या प्रोणाउन से, तो इसमें लेखा है the violent, the violent का मतलब है the violent people, यहां से आप sentence स्टाट कर सकते हैं, वी से स्टाट नहीं होगा, क्योंकि we प्रोणाउन है इसमें, और यहाँ पर यह sentence में actually noun pronoun नहीं दिया गया है, इसमें noun pronoun है, इसमें नहीं है, ठीक है तो यहाँ से start करते हैं इसको, इसको start करते हैं R से, The violent can be made calm by exuding thought of love and compassion, वादर जो aggressive लोग हैं उनको आप शान्त कर सकते हैं, love or compassion के thought उनको बता के, या उनके साथ share करके, और ठीक है, तो इन दोनों का पेर बन रहा है और इन दोनों का देखते हैं हम यहाँ पे, इस संस्टिम माइं easily absorb the vibration emanating from the thought of the people it associate with, visits to holy place are considered good because the good thoughts of the holy people gathered there and the ensuing vibration definitely affect one in positive, fashion तो पी और एस आपस में जुड़ रहे हैं, पी और एप आपस में जुड़ रहे हैं, इसमें हम यह बता रहे हैं कि एक सेंस्टिम माइंड जो होता है, वो आसानी से वाइबरेसंस को एब्सॉर्ब कर लेता है, यदि positive vibrations हैं तो उसका mind positive हो जाता है, यदि negative vibrations है तो उसका mind negative हो जाता है, तो यहाँ पर हमने fact को बताया है और उस fact को यहाँ पर हमने extend किया है, कि यदि आप holy places को visit करेंगे, तो उसी तरीके के विचार आपके दिमाग में आएंगे, तो PS जो है, इसका एक mandatory pair यहाँ पर बन रहा है, ठीक है, और PS जो है, यदि आप option में देखें, तो cable एक ही option में PS है, और वो है A में, तो इसका मतलब आपका answer होगा RQPS, RQ जुड़ जाएगा और उसके बाद PS, इस तरीके से इनको करना होता है आपको, अब देखें, same logic में इसमें बताता हूँ आपको, जैसे, इसको हम कहां से start कर सकते हैं, देखें, it से start नहीं होगा, क्योंकि it एक pronoun है, मच से start नहीं होगा, यहां से start हो सकता है, क्योंकि यहां पर एक noun दी है इसमें, noun से एक paragraph से start होता है, The approach to idealism by Western philosopher has been different to that Eastern thinkers, ठीक है, अब देखें, इसमें हमने best and philosopher की बात की है, और इसमें भी हमने best and thought की बात करी है, ठीक है, तो Q or R का एक mandatory pair बन रहा है, Q or R का, क्योंकि इसमें common reference word है, इसमें भी Western philosophy की बात की है, और इसमें भी Western thought की बात की है, और इन दोनों में से Q पहले start क्यों होगा क्योंकि इसमें noun है इसमें हमने noun का use किया है तो noun से हम paragraph के start करते हैं तो Q और R का एक mandatory pair बन रहा है अब option में देखिए option में Q और R cable D option में दिया है इसके D इसका सही answer होगा Q R S P Q R S P अब देखिए यहाँ पर चुकी हमने western thought की बात की है और western thought को यहाँ पर हम replace कर रहा है its से यानि pronoun से तो यहाँ पर मतलब P R के बाद इसमें इसमें Q R के बाद S आ जाएगा और S के बाद फिर एक ही sentence बचेगा P तो P आ जाएगा इस तरीके से इसका answer होगा आपका Q R S P यह passive voice, active voice के sentence है करनाटिका grows coffee यह present simple tense है present simple tense में हम is MR के बाद वर्प की third form लगाते हैं तो इसका answer हो जाएगा coffee is grown in करनाटिका coffee is grown in करनाटिका इसमें नहीं इसमें being है इसमें is missing है इसमें let है इसका answer होगा, see, यह काफी simple होते है और इसमें आप 100% score कर सकते हैं passive voice में यह थी थोड़ा सा आपको practice है और concept आपके clear है तो, Gopal's mother reminded him to take his wallet Gopal की मदर ने उसको remind कराया कि अपना wallet वो लेके जाए तो remind हम किसी व्यक्ति को कप कराते है जब व्यक्ति कुछी भूल जाता है ठीक है, यानि forget word यहाँ पर आएगा वहाँ पर यह आपका सही answer हो जाएगा forget word इसमें केबल second में है don't forget to take your wallet Gopal said his mother Gopal's mother reminded him to take his wallet ठीक है तो इसमें forget word आ रहा है do not forget to take your wallet यह उसकी मदर क्या कर रही है उसको remind कर आ रही है do not forget to take your wallet Gopal said his mother तो यहाँ पर भी इसमें सही answer होगा देखिए active passive voice में और narration में आपको rules तो पता ही होना चाहिए लेकिन rules के लावा आपको logic apply करना भी आना चाहिए ठीक है क्योंकि questions जो है वो twist करके दिये जाते हैं कभी कभी घुमा के दिये जाते है जैसे इसमें मैंने आपको बताया कि reminded का मतलब होता है याद दिलाना और हम किसी भी व्यक्ति को कोई चीज तभी याद दिलाएंगे जब वो forget कर दे उस चीज को तो इसले forget के बल इसी में आ रहा है तो ये एक मैने logic लगाया तो आपको rules plus logic दोनों ही को apply करना है active passive voice में और narration में ठीक है अब देखिए close test देखिए यहाँ पर organizations are institutions in which members complete for, compete for actually यह compete होना चाहिए compete for status and देखिए organizations ऐसे institutions होते हैं जहाँ पर members जो है वो compete करते हैं वो एक दूसरे से प्तिजंदता करते हैं status के लिए और किस चीज के लिए status के साथ कौन सा word normally जोड़ता है क्या growth जोड़ता है क्या money जोड़ता है पावर भी होती है तो status के साथ growth या money word नहीं जोड़ते है status के साथ power word जोड़ता है तो naturally status के साथ power word यहाँ पर जाएगा और इसका answer हो जाएगा power organizations are institutions in which members compete for status and power दे, दे के बाद क्या आएगा दे, इसमें भी compete ही आएगा दे compete for the resources organization में जो resources होते हैं उसके लिए वो compete करते हैं क्योंकि compete के बाद हम 4 लगाते हैं rely के बाद on आता है, run के बाद भी 4 आता है लेकि run physical sense में यूज होता है expand फैलाना होता है तो यहाँ पर सबसे suitable होगा compete, they compete for the resources of the organization, for example to expand their own department यह आपको अपने department को expand करना है तो आपको किस चीज की जरुवत होगी आपको पैसे की जरुवत होगी, for example finance to expand their own department इसमें actually finance आएगा आप अपने department को यह दिए expand करना चाहते हैं तो finance की जरुवत होगी, infrastructure की नहीं यह resources की नहीं यह source की नहीं infrastructure, actually infrastructure तो पूरी building में ही लगता है लेकिन department को आपको expand करता है तो वहाँ पर आपको finance की जरुवत होगी for example finance to expand their own department for career advancement department में जो लोग होते हैं companies में जो लोग होते हैं वो career advancement के लिए काम करते हैं for career advancement and for power to power to the activity of others दूसरे लोगों जो activities उनको आप क्या करेंगे उनको आप कर्व नहीं करेंगे उनको आप effect नहीं करेंगे ठीक है यदि effect होगा तो यहां पर फिल्टर उनकी activity का आप effect नहीं करते हैं उनकी activity का आप control करना चाहते हैं actually यहां पर होगा B for power to control the activity of other ठीक है तो इस तरीके से यह 25 question मैंने इसमें explain किये हैं और I hope आपको यह अच्छे तरीके से समझ में होंगे close test simple ही आता है simple reading से आप आसानी से close test कर सकते हैं आपको आपको पता पढ़ जाएगा कि कहां पर कौन सा वर्ड आना चाहिए एक natural combination होता है words का active passive voice में आपको logic और rule दोनों ही आपको याद करना है और spotting error में तो simple grammatical concepts आपको अच्छे होने चाहिए vocabulary आपको थोड़ा सा याद करना पढ़ेगी तो इस तरीके से ये set 21 था से cjl tier 1 का ठीक है और इन सभी questions को देखने के लावा आप मेरे blogs और मेरे articles जलूर पढ़िए इस site पर www.examiny.net site पर जाकर ऊपर एक section होगा blog यहां पर लेखा होगा यहां पर about us home और इस तरह के sections होते हैं वहां पर बगल में blog लेखा होगा इस ब्लॉग को जलूर पढ़िए यहां पर इंग्लिश एक्शन से रिलेटेर अलग आर्लग आर्टीकल्स और concept questions spotting your questions यह सारे में लिखता हूँ यहां पर तो इनको आप पढ़ें और इनसे आप जरू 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 फाइदा उठाएं तो इस वीडियो क्लास में इतना ही आप मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में थेंक्यू